जे के जे के।
बिंदास बिंदास बिंदास। बिंदास बिंदास बिंदास।
मैं जसबीर कोमल बिंदास छत्तीसगढ़ रायपुर से आज स्टेशन रोड गुरुद्वारा परिसर में पहुँचा हूँ और ये खुशी की बात है कि मैं यहाँ के प्रधान साहब जो अध्यक्ष जी हैं निरंजन सिंह खनूजा जो हमारे सामने बैठे हैं और आइए मैं उन्हीं से मुखातिब होता हूँ और पूछता हूँ कि आज जो कोरोना काल चल रहा है इस पर।
वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सर्वप्रथम तो मैं कोमल जी आपको जो आपने नया चैनल खोला है बिंदास छत्तीसगढ़, उसकी शुभकामनाएं आपको देता हूं और इस वजह से प्रार्थना करता हूं कि इसको दिन दुगनी रात चौगनी प्रगति दे। और जैसा कि आपने इसका नाम रखा है बिंदास छत्तीसगढ़, तो मैं चाहता हूं कि ये बिंदास जो शब्द है बिंदास ही होना चाहिए और छत्तीसगढ़ तो है ही है, पर बिंदास होना चाहिए ताकि जितनी भी जो भी सच्ची घटनाएं होती हैं हमारे छत्तीसगढ़ में वो हमारी जनता के पास पहुंचनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि इस वक्त हम लोग कोरोना कोरोना जैसे वायरस से बहुत ज़बरदस्त जूझ रहे हैं। हम नहीं, पूरा संसार ही जूझ रहा है। तो इसके लिए कई बार लॉकडाउन भी हुआ है। अभी पिछले समय जब स्टार्ट जब हुआ था मार्च में तो लॉकडाउन हुआ था, तो उस वक्त भी यहाँ से गुरुद्वारे से, क्योंकि गुरुद्वारा सेवा भाव से ही रहता है। हमारे गुरुओं ने हमें ये शिक्षा दी है कि मानव सेवा ही उत्तम मानव सेवा सेवा ही उत्तम सेवा है। तो हम उसी के नक्शा कदम पर चलने की कोशिश कर रहे हैं। मैं और मेरे साथ जितने भी मेरे मेंबर हैं, जो मेरे परिवार जैसे ही हैं, जिनका मुझे बहुत भरपूर सहयोग, बहुत ही सहयोग मिलता है उनसे हर काम में, हर जगह कहीं कुछ काम होता है, लंगर बरताना हो या किसी कुछ भी काम, जो भी सेवा का भाव उसमें बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। मेरे सहयोगी लोग जो मेरे साथ में काम कर रहे हैं, मेरे भाई हैं, मेरे परिवार जैसे ही हैं, तो उनको भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ इस चैनल के माध्यम से कि और आगे भी इसी तरह की सेवा करते रहें।
दोस्तों नमस्कार, मैं जसबीर कोमल बिंदास छत्तीसगढ़ यूट्यूब चैनल से कोरोना जागरूकता अभियान के तहत आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं समाज सेवी अमरजीत सिंह छाबड़ा जी से। अमरजीत सिंह छाबड़ा जी बहुत सारे कार्यक्रमों में मैंने देखा है कि कोरोना के ऊपर लोगों को समझाते हुए पहल करते हुए, तो आज उन्हीं से जानते हैं कि उनके विचार क्या हैं।
जी नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद जसबीर कोमल जी। हम देख रहे हैं कि कोरोना जो महामारी है, वैश्विक महामारी पूरे देश में जो बहुत तेज़ी से अपने पैर पसार चुकी है और पिछले कुछ समय से छत्तीसगढ़ और ख़ासकर रायपुर में इसका प्रकोप बहुत तेज़ी से फैला है। हमने और हमारे साथ बहुत सारी समाज सेवी संस्थाओं ने पहल की कि अपने शहर को, अपने राजधानी को हम कोरोना मुक्त करें। इसके लिए लगातार हम लोग अभियान चला रहे हैं। जैसे शहर का जो मुख्य बाज़ार है, शास्त्री बाज़ार, यहाँ हमारी टीम सुबह से लग जाती है सब्जी बेचने वालों को और जो सब्जी खरीदने आ रहे हैं ऐसे सारे लोगों को हम मास्क लगाने की हिदायत देते हैं, भीड़ भाड़ ना करें, सोशल डिस्टेंस का पालन करें, इसकी हिदायत देते हैं। इसके साथ ही जब कंप्लीट लॉकडाउन हुआ था तो उस दौरान हमारे द्वारा प्रतिदिन 2000 से अधिक लोगों के लिए पका हुआ भोजन बनाया जाता था और वो उन लोगों के बीच बांटा जाता था जो किसी न किसी रूप से बहुत बुरी तरीके से प्रभावित है। अभी हाल फिलहाल में हमारी दो और योजनाओं को लेकर हम लोग आ रहे हैं, जिससे कि हम कोरोना महामारी से कुछ हद तक निजात पाने में सहायक होंगे। पहला, हम कुछ ऑक्सीजन सिलेंडर अभी हम निःशुल्क रूप से उपलब्ध कराने वाले जो ज़रूरतमंद रहेंगे उनके लिए ऑक्सीजन सिलेंडर हमारे पास उपलब्ध रहेगा। आप सिर्फ रिफिलिंग का जो खर्च रहता है वो खर्च देकर आप हमसे गैस सिलेंडर ले जाएंगे और उसके बाद वो ऑक्सीजन सिलेंडर आप उपयोग के बाद हमें वापस कर दें। और इसके साथ ही हम लोगों ने एक टीम कोरोना जागरूकता को लेकर और जो लोग प्रभावित है, जो पॉजिटिव हो चुके हैं, ऐसे लोगों में एक डर का माहौल बैठ गया है। वो जब चौदह दिन के आइसोलेशन में रहते हैं, हॉस्पिटल में रहते हैं, तो बुरी तरीके से डरे रहते हैं। उनको लगता है कि अब हमारे साथ क्या होने वाला है। तो ऐसे लोगों को मोटिवेट करना, उनको दिन भर दैनिक दिनचर्या में अलग अलग स्वरूपों में उनको बांध कर रखना, इसके लिए हमारी तैयारी चल रही है, जिसमें हम एक डाइटिशियन को जोड़ रहे हैं, एक योगा टीचर हमारे साथ रहेगा और छत्तीसगढ़ी फिल्म से जुड़े हुए जो कलाकार है वो कहीं ना कहीं एक मनोरंजन का बहुत अच्छा माध्यम हो सकते हैं उनके लिए। तो ऐसे लोगों से भी हमारी चर्चा चल रही है और इसके साथ एक काउंसलर रहेगा। ऐसे चार लोगों का अलग अलग सेशन हम गूगल मीट के माध्यम से करेंगे और हमारा प्रयास रहेगा कि जो एक भय का माहौल है वो भी दूर हो।
जे के जे के।
बिंदास बिंदास बिंदास। बिंदास बिंदास बिंदास।